देखो भाईया मैं ऐसी बात बताऊं कि ने तो मैं कोई जोती सी हूँ और ने कोई भविश बगता हूँ लेकिन मैं तो सिर्फ अनुभाव और अनुमान से कह सकता हूँ देखो बुरानी मानना कारणी यह कि आप तुलना की द्रश्टी से अगर कहते हो तो अनुमान तो मेरा 90 से अधीक यहने नन्यानुप्रजिशत मोधी सरकार बनने का योग बन रहा है अब क्यों बन रहा है कि वह आदमी गुजरात का मुख्यमंत्री रहा हुआ जिए और उससे तुजरुबाए अच्छा उसका उमर और अनुभव है अब आप राहुल जी की बात करते हो बार बार तो राहुल जी तो उसके सामने एक बच्चा के बराबर है अब उसको अनुभव तो है नहीं अब उसकी सरकार बनाओगे तो देश को क्या खड़े में डालोगे क्या उसको मजदार में डूबोगे नाराज मत होना और ऐसे ऐसे दोस्ट भी इस दुनिया में है जो बारतवर करना सकता है तो ऐसे नेताओं को देश में चुन करके या उनको लाकर के तो क्या देश को पतन में ले जाना डूबाना रहे नाराज मत होना लालू प्रसाइद मैरा कोई दूशमन नहीं है पर हेट हिंदू संस्कृति का है भारतवासी है तो उसको रेल मंत्री बनाया उसको अपने देश के फाइदे के लिए बनाया तो उसने अपने पूरे घर परिवार को माला माल कर दिया अपने पूरे घर परिवार को माल कर दिया अपने पूरे घर परिवार को माल कर दिया अपने अपने पूरे घर परिवार को माल कर दिया अपने अपने पूरे घर परिवार को जो धर्म की होगा नियाय की होगा मैं किसी का पक्षधर नहीं हूँ मुझे राजनीती से कोई लेना देना नहीं पर मैं तो सत्य धर्म नीती और नियाय की बात करूँ energetic अगर मुझे पूछोगे चो मैं यहीं कहूँगा कि जो मोधी सरकार को नी चाहेगा मोधी को बोट नहीं देगा तो वो समझो अपने आप पेरों पे कुलाडी मार रहा है इसलिए मैं सभी भारतवासियों से सभी राजजोर जिले के लोगों को इन्याज़ोर के करबदन निवेदन और प्रातना करता हूं कि आप मोधी सरकार को ही लाओगे कम से कम इसको दस साल का चांस तो दो यार जबकि वो मनमोहन सिंग जैसे कोई अपने पिता जी का पट्टा हो वो दस साल तक बैठा रहा अम अब प्रधान मंतरी के पद पे और उसने देश को कोई डवलप नहीं किया नाराज मत मोधोना हाला कि मैं मैं कहता हूं कि वो खाली सौनी आजी के बलबुटे पर वो बैठा रहा और खाली चुपचा बैठा रहा लेकिन कुछ देश का उसने भला नहीं किया मेरे द्रस्टिकोर्ण में अब फिर भी मुझे लग रहा है कि अगर ये पांक साल ये रह गया ये मोधी सरकार तो देश माला माल हो जाएगा देश माला माल जो पहले भारतवर्ष एक सौने की चिडिया मानी जाती थी वो पुना एक भारतवर्ष ये सौने की चिडिया बन के रहेगी इसलिए मैं यही बार बार आपको निवेदन करूँगा कि आप राज्य और जिले में पूरे देश में इसी प्रकार का एनाउंस करोगे और एड़वर्टाइज करोगे कि मोधी ही रहे जादा नहीं तो कम से कम पांस साल तो उसको चांस तो मेरी प्रातना है अगर आपको अच्छा लगे तो उसको पुना जिताना पर पांस साल तो उसको और मोका तो